अड़तालीसवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का उद्घाटन करेंगे किंग खान। बॉलीवुड के किंग खान यानी शाहरुख़ खान गोवा में होने वाले अड़तालीसवां इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल ऑफ इंडिया का उद्घाटन करेंगे। बता दें कि इस शानदार मौके पर शाहरुख़ खान के अलावा इस समारोह में बॉलीवुड की कई महान हस्तियां शिरकत करेगी। बताना चाहेंगे कि पणजी के पास स्थित डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी ऑडिटोरियम में इस जबरदस्त प्रोग्राम का आगाज होगा। वहीं इस प्रोग्राम में केंद्रीय सूचना प्रसारण मंत्री स्मृति ईरानी, गोवा के सीएम मनोहर पर्रिकर भी शिरकत करेंगे। खबरों के अनुसार बताया जा रहा है कि 28 नवंबर तक चलने वाले इस फेस्टिवल में बयासी देशों की एक सौ पचानवे फिल्में दिखाई जाएंगी। यही नहीं बल्कि इनमें 10 फिल्मों का वर्ल्ड प्रीमियर, 10 फिल्मों का एशियाई इंटरनेशनल प्रीमियर, चौंसठ से ज्यादा फिल्मों का भारतीय प्रीमियर शामिल है। दिलचस्प बात यह है कि हिंदी फिल्मों के महानायक अमिताभ बच्चन को महोत्सव में साल की भारतीय फिल्म शख्सियत पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। वहीं कनाडाई निर्देशक एटम एगोयन को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया जाएगा। इस शानदार प्रोग्राम में सुपरस्टार सलमान खान भी मौजूद होंगे। इसके अलावा हिंदी फिल्म अभिनेत्री कैटरीना कैफ, अभिनेता शाहिद कपूर भी आयोजित होने वाले उद्घाटन समारोह में मौजूद होंगे।